गुट मार्निंग फ्रेंड्स मैं आ गई हूँ खेत में और आज के ब्लॉग के शुरुवात फिर से खेत से ही होगी तो फ्रेंड्स मेरे जो लसन है इसमें लग गई है बीमारी और यह देखिए यह पिले पिले पत्ते पड़ जाते हैं और यह पूरे में लग जाती है फिर यहां स्टार्ट हो गई है लगनी और इसमें हम करेंगे स्प्रे और अभी तो इसका साइज बनना शुरू भी नहीं हुआ है बहुत हलका सा शुरू है मतलब और यह बीमारी इस बार जल्दी लग गई है नहीं तो बहुत लेट लगती थी और हर साल यह बीमारी लग जाती है और फ्रेंट्स देखिया मौसम और यहां से नदी भी दिखाई दे रही है आज पर नदी में पानी है कम यह दिखिये नदी से पार का व्यूव तो गईस बीमारी वाले लस्टन आपने देखिये कैसे जुलस गए है और यह दिखिये जिसमें नहीं लगी है अभी जिस साइड को मतलब यह दिखिये कितना ग्रीन है एक दम फ्रेश प्लांट्स और यह गुड़ाई किया हुआ है इसमें मैंने गुड़ाई कर दी है और लास्ट का एरिया है छोटा सा मनलग लास्ट की छोटी सी खाली में लगाए यह दिखिये यहां पर और स्टेम इसकी मोटाई दिख्वा आप वीडियो में इतने इच्छी नजर नहीं आती है तो गाईस मैं करूंगे अभी थोड़ी सी स्प्रे कुस्तो कमर साव ने कर ली है क्योंकि अब इस सारे में कर देंगे हम जहां नहीं लगी है नहीं तो यह फैल जाती है यह वाली बिमारी और थोड़ी सी जगह में आपको कर लेती हूं बची हुई क्यूंकि कवर साव को जाना है फिर कहीं काम से और बची हुई कर लेती हूँ मैं और ये बिमारी है ये पत्ते पीले पड़ जाते इसके एक दम बिल्कुल पीले उपर से आपको दिखी गए होंगे अलग से तो फ्रेंट्स आजकल बिमारियां कोई भी फसल हो उसमें बिमारियां हर एक में लगती है मक्याम भी इस ते उसमें भी मक्यों में भी लगती है आप तो कोई ऐसी चीज नहीं बचिए जिसमें मतलब बिमारी नहीं लगती है हर एक फसल में लग जाती है बिमारी तो चलिए करती हूं मैं स्प्रे और मैंने मास्क लगा लिया है क्यूंकि स्प्रे फिर नहीं तो एकदम ये अंदर को हवा चलती है तो हवा के साथ तो आंक को भी चली जाती है और सांस के साथ अंदर चली जाती है इसलिए मास्क लगाना जरूरी है या मुह बांद लो आप अजय हुआ है करया में जख पाई काथ 10 1976 सिए भाफनान हॉजड़ कि खायोग घटाए च।ड़ हो जिए पागं कि ठखरी नहीं ह। क scorर्णख कम a कš आया हॉशभान तो गजी तो तो गजी था आज का छोटा सब लोग और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा